वह देवता, जिसने एक महिला को बांसूरी में बदल दिया, पैन जंगल के देवता थे, जिन्होंने हर वह महिला भी प्रसिद्ध की कोशिश की, जो उनके आसपास आने की गलती करती थी. इसमें विभिन्न पशुओं और बकरियों को भी शामिल था. एक दिन सुंदर नाई का सिरिंक्स, जो अपने पवित्रता के लिए जानी जाती थी, ने पैन का ध्यान आकरशित करने की दुर्भाग्यपूर्ण स्थिती उठाई. उसने बार-बार उसके प्रस्तामों को नकारा और उस गर्वित आधे बकरे आदमी से दूर होने की कोशिश की, लेकिन वह बरकरार रहा और उसे परेशान करता रहा. अंत में सिरिंक्स को वह एक चमकदार विचार समझी. पैन के प्रेमी देवता द्वारा पीछा किये जाने पर उसने एक नदी के किनारे दोड़ते हुए नदी नाईकाओं से सहायता मांगी. उत्तर में उसने खोख इसे सिरिंक्स के नाम से जाना जाता है. इस तरीके से वह हमेशा उसे चुमा ले सकता था.